Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, जैसे कि हर एक नई video में हम कुछ नया सीखते हैं, तो गाइस आज भी उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम कुछ नया, कुछ इंटरेस्टिंग और कुछ यूज़फुल सीखने वाले हैं। तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जैसे कि आप देख रहे होंगे मेरे पास एक फैब्रिक रखा हुआ है और ये फैब्रिक मेरा डेढ़ मीटर से कम है और इसी डेढ़ मीटर से कम वाले कपड़े में आपको एक अमेजिंग सी Kurti बना के आज दिखाने वाली हूँ। ये देख सकते हैं गाइस, ये मेरी Kurti का लुक है। कुछ इस तरीके से हमारी Kurti का लुक फाइनल बन के आएगा। तो गाइस video में अंत तक बनी रहिएगा। अगर आपको ये Kurti पसंद आती है गाइस तो आप अपने लिए खुद से बनाना चाहते हैं तो आप ज़रूर इस वीडियो को देख के बनाइएगा, क्योंकि आपको पता है आजकल तो कुर्तियों का ट्रेंड है, हर कोई इस टाइप की कुर्तियाँ पहनना पसंद करता है, थोड़ा डिज़ाइनर टाइप की, जिनके स्लीव्स में थोड़ा डिज़ाइन हो, neck design हो। तो आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्प हेल्प करेगी इस तरह की कुर्तियाँ बनाने में। तो चलिए गाइस, सबसे पहले हम इसका मेजरमेंट करते हैं, इसकी लेंथ और विड्थ मेजर करते हैं, then उसके अकॉर्डिंग हम इसको रखेंगे। और एक और चीज़ गाइस, जैसे कि मैं आपको हर video में कहती हूँ, जो भी आपका सूट का डिज़ाइन है, अब सॉरी आपके फैब्रिक का डिज़ाइन है, उसको भी आपने नोटिस करना है। तो आप देख सकते हैं इसमें जो डिज़ाइन है, ये डिज़ाइन मुझे स्ट्रेट में चाहिए गाइस। तो चलिए गाइस मैं इसको स्ट्रेट में रख लेती हूँ जिस तरीके से मुझे चाहिए इसका डिज़ाइन। तो गाइस आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मैंने अपनी Kurti को रख लिया है और इस तरीके का मुझे इसमें जो इसके डिज़ाइंस बने हुए हैं एरो टाइप के, ये मुझे इस तरीके में चाहिए, स्ट्रेट में चाहिए आप कह सकते हैं। तो देख सकते हैं गाइस इस तरीके से मैंने अपनी जो Kurti है उसको फोर फुट में रखा हुआ है। बाकी गाइस जब हम भी अपनी Kurti या फिर सूट को फोर फुट में रखते हैं तो हमें उसकी विड्थ मेजर करनी चाहिए, उसी के बाद हमें उसको फोर फुट में रखना चाहिए। तो देख सकते हैं गाइस इस तरीके से मैंने उसकी विड्थ मेजर करने के बाद ही इसको फोर फुट में रखा हुआ है, ये देख सकते हैं आप। और इस तरीके से फोर फुट में रखने के बाद एक बार फिर से हमें क्रॉस चेक कर लेना है कि हमारी जो विड्थ है वो फिट उतनी एग्जैक्टली आ रही नहीं आ रही है। तो गाइस जो भी आपकी मेजरमेंट है उससे आपके दो इंच एक्स्ट्रा आपका फैब्रिक रहना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग आपको ये फैब्रिक रखना है। तो मेरा जितना मुझे रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग ये फिक्स्ड हो चुका है, तो मैं इसको इतना ही रखने वाली हूँ। और एक और चीज़ गाइस, जो भी हमारी Kurti का एक्स्ट्रा फैब्रिक होता है या फिर एक्स्ट्रा पार्ट है या फिर टेढ़ा मेढ़ा पार्ट है, तो उसको हम इक्वल कर लेंगे पहले, क्योंकि हमारा मेजरमेंट इक्वल नहीं हो पाएगा अगर हम ये वे, वेस्ट या फिर आपके साथ टेढ़े मेढ़े पार्ट को रखेंगे अपनी Kurti में। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने वेस्ट पार्ट जो था वो कट कर लिया है। अब जो मेरे ये चारों फैब्रिक हैं इक्वल हो चुके हैं। तो ये काम आपको स्टार्टिंग में ही कर लेना चाहिए ताकि जब आप मेजरमेंट वगैरह करें तो तो इशू ना हो। तो आप देख सकते हैं कटिंग कर ली है मैंने। अब हम अपना मेजरमेंट करना स्टार्ट करते हैं। सो गाइस इसके मैंने आपको बताया हमेशा मेजरमेंट ऑलमोस्ट हमारा सेम ही होता है, सूट हो Kurti हो या फिर और भी किसी भी चीज़ की हो। तो फोर फुट में रखने के बाद सबसे पहले हम अपना शोल्डर रखते हैं। तो गाइस शोल्डर आप जितना भी रखना चाहते हो उतना रख सकते हैं। मैं यहाँ पे सिक्स पॉइंट फाइव रख रही हूँ, साढ़े छः इंचेस अपना शोल्डर। Then guys shoulder रखने के बाद हम जो मेजरमेंट करते हैं अपना हिप और चेस्ट और वेस्ट का मेजरमेंट वो हम ले लेते हैं। तो सिक्स इंचेस पे हम अपने चेस्ट का मेजरमेंट लेते हैं, then हम थर्टीन इंचेस पे या फिर फोर्टीन इंचेस पे भी आप ले सकते हैं अपने वेस्ट का मेजरमेंट लेते हैं। Then ट्वेंटी वन इंचेस पे हम अपने हिप राउंड का मेजरमेंट लेते हैं। तो गाइस ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जहाँ पे हम अपने मेजरमेंट करते हैं और हमारे बॉडी का जो शेप है वो काफ़ी अच्छे से फिट बैठता है हमारे सूट का या फिर किसी भी चीज़ का हो। तो गाइस चलिए उसके बाद हमें क्या करना है, हम अपने आर्मोल का शेप देने के लिए यहाँ पे सिक्स इंचेस से मार्क करेंगे। जैसे कि आपको हमेशा हर वीडियो में बताती हूँ, हम जो ऊपर में एक मार्क करते हैं वो साढ़े छः इंचेस पे लेते हैं, सिक्स पॉइंट फाइव, और जब हम नीचे लेते हैं तो उसको आधा इंच हम कम कर लेते हैं। सिक्स इंचेस में मैंने मार्क किया। Then हम इसको इस तरीके से टेढ़े में बना लेते हैं जिससे हमारा आर्मोल का काफ़ी अच्छा शेप आता है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे आर्मोल का शेप के लिए जो मार्किंग थी हमने कर ली है। Then अब यहीं पे हमारा चेस्ट का मेजरमेंट भी आता है। तो चलिए गाइस इसके बाद हम अपने चेस्ट का मेजरमेंट भी यहीं पे लगा लेते हैं। तो गाइस आपका जो भी चेस्ट का मेजरमेंट है आप उसको लगा सकते हैं और मैं मेरा जो भी मेजरमेंट है मैं उसके अकॉर्डिंग उसको लगा ले रही हूँ। मैं आपको मेजरमेंट इसलिए नहीं बता रही हूँ कहीं जब आप अपना खुद से मेजरमेंट करेंगे कहीं आप सेम ना कर दें, जो बिगनर्स हैं उनकी बात मैं कर रही हूँ। तो इसलिए मैं आपको जो भी ये कह रही हूँ कि जो भी आपका मेजरमेंट है आप उसको लगाएँ और बाकी मैंने आपको जो मेन मेन पॉइंट्स हैं वो आपको बता ही दिए हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैं अपने मेजरमेंट कर रही हूँ। तो आप यही सिक्स थर्टीन और ट्वेंटी वन पे अगर इस तरीके से मार्क करेंगे तो काफ़ी अच्छा शेप आता है। तो बाकी तो मेजरमेंट ऑलमोस्ट सबका अलग अलग ही होता है। तो देख सकते हैं गाइस यहाँ तक का मेजरमेंट हमारा हो चुका है और जो ये लास्ट में है हमारा ये दामन वाला पोर्शन है, इसमें हम मेजरमेंट कर रहे हैं। तो गाइस ये मेजरमेंट भी हमारा जो हमारा हिप का मेजरमेंट होता है, अगर आप उसको उतना ही रखेंगे या फिर उससे आधा इंच एक्स्ट्रा रखेंगे, बस उतना सफिशिएंट होता है। और आप देखेंगे उसके बाद काफ़ी अच्छा शेप आता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, आधा इंच ही कम रखना है आप, सॉरी आधा इंच ही एक्स्ट्रा रखना है, आधा इंच से ज़्यादा नहीं रखना है। तो, तो आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छे से आपके जो सूट है उसका शेप बन के आता है। तो चलिए गाइस मेजरमेंट हो चुका है मेरा, इसको हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे, सॉरी मिला लेंगे अपने सूट को उसके साइड वाले पोर्शंस में। गाइस सूट हो या फिर Kurti, उनका मेजरमेंट करना काफ़ी आसान होता है। मैंने इससे पिछली बार भी आपको काफ़ी वीडियोस में बताया हुआ है, सूट या हो या फिर Kurti का मेजरमेंट वगैरह करना। बट ये जो Kurti होती है इनके तो मेजरमेंट थोड़ा सा माइनर सा आप कह सकते हैं डिफरेंट होता है, क्योंकि गाइस जो इसके साइड वाले पोर्शंस हैं मैं इनको बहुत कम रखती हूँ, क्योंकि इसको मैं स्ट्रेच कर देती हूँ। वैसे जब हम सूट बनाते हैं तो उसमें हम उसमें तुरपन करते हैं, बट मैं इसको डायरेक्ट स्ट्रेच कर देती हूँ, तो इसको मैं इसको कम रखती हूँ। तो गाइस ये कोई मैंडेटरी नहीं है कि मैं करती हूँ तो आपको भी करना है। अगर आपको तुरपन पसंद है तो आप तुरपन कर सकते हैं। गाइस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा जब भी आप आपको तुरपन करनी है तो जो तुरपन वाला पोर्शन होता है वहाँ पे जो आपका फैब्रिक है आपको दो दो इंच एक्स्ट्रा छोड़ते हुए चलना है, क्योंकि हमें तुरपन करनी है तो हमें तुरपन के लिए सफिशिएंट फैब्रिक चाहिए होता है उस अंदर को फोल्ड करने के लिए। हाँ, अगर आप डायरेक्ट स्टिचिंग कर रहे हैं तो उसमें आप एक इंच में भी कर सकते हैं, आराम से उसको अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं गाइस कुछ इस तरीके से मैंने अपनी एक्स्ट्रा फैब्रिक रख लिया है, मार्जिन आप कह सकते हैं। तो चलिए गाइस इसको भी हम इस तरीके से मिला लेते हैं, then जल्दी से हम इसकी कटिंग कर लेते हैं, फिर देखते हैं आगे को।
तो एक और चीज़ रह गई थी गाइस, हमें अपने आर्मोल का शेप भी देना है। तो देख सकते हैं गाइस नॉर्मली हमें आर्मोल का शेप कुछ इस तरीके से देना है और जिस तरीके से हम मैंने आपको बताया 6.5 मैंने ऊपर लिया था और 6 इंचेस मैंने नीचे लिया था, तो अपने आप शेप आराम से निकल जाता है। तो देख सकते हैं गाइस इस तरीके से मैंने अपने आर्मोल का शेप भी निकाल लिया है। तो गाइस चलिए आप जल्दी से इसकी कटिंग कर लेते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा, क्योंकि आप मैं आपके लिए हमेशा कुछ इस तरीके की अमेजिंग सी इंटरेस्टिंग और यूज़फुल वीडियोस ही लाती हूँ। तो गाइस अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए इस तरीके की और वीडियोस लेकर आऊँ तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो देख सकते हैं गाइस इस तरीके से हमारी Kurti की कटिंग हो चुकी है। तो चलिए गाइस अब चलते हैं मशीन की तरफ। पहले हम Kurti का काम करेंगे, उसके बाद हम स्लीव्स वगैरह बाद में आ, कट कर लेंगे। तो गाइस यहाँ पे जो सबसे पहला काम हमारा रहेगा वो होगा हमारा neck design बनाने का। तो गाइस देख सकते हैं इस तरीके से मैंने बुकरम ले लिया है अपने neck design बनाने के लिए। मैं आपको इसका मेजरमेंट बता देती हूँ मैंने कितना लिया है। तो इसकी लेंथ और विड्थ बताती हूँ मैं पहले आपको। तो आप देख सकते हैं गाइस सेवन इंचेस इसकी लेंथ है। और तो गाइस आप देख सकते हैं इस तरीके से हम वन इंचेस यहाँ पे ले रहे हैं और उसके बाद हम यहाँ पे इसकी जो नेक की विड्थ है वो हम ले रहे हैं ढाई इंचेस और इसकी जो टोटल विड्थ है वो थ्री पॉइंट फाइव इंचेस है। तो देख सकते हैं गाइस उसके बाद हम इसको इस तरीके से मिला लेते हैं और देख सकते हैं गाइस इस तरीके से हमारा एक बॉक्स बन चुका है। और उसके बाद ये मैं सेंटर में इसके एक और लाइन खींच रही हूँ। इसको एटलीस्ट मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है क्योंकि मेरा जो ऊपर वाला पार्ट है उसमें एक अलग डिज़ाइन बनेगा, जो नीचे वाला पार्ट है इसमें अलग डिज़ाइन बनेगा, इसलिए मैंने इनको दो पार्ट में डिवाइड करा है। मैं आपको उसकी लेंथ बता देती हूँ मैंने कितने कितने पार्ट में डिवाइड करा है, आप देख सकते हैं। तो देख सकते हैं गाइस उसके बाद हमें अपने इसमें neck design को डिज़ाइन करना है। तो देख सकते हैं गाइस जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, मैंने एक ट्रायंगल शेप में डिज़ाइन किया हुआ है। उसके बाद मैं इसको यू शेप में बना दूँगी। ऊपर वाला जो पार्ट है उसको तो मुझे नॉर्मली यू शेप चाहिए, बट इसको नीचे वाला पार्ट है ये मुझे ट्रायंगल शेप में चाहिए। जब ये खुलेगा तो देखेंगे आप बहुत अमेजिंग सा neck design बनने वाला है। काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है आज की वीडियो, क्योंकि अमेजिंग सा neck design सीखेंगे, प्लस आप Kurti की कटिंग वगैरह भी काफ़ी अच्छे से सीख चुके होंगे I hope. तो गाइस आप देख सकते हैं neck design बन चुका है मेरा। उसके बाद हम देखिए एक एक इंच एक्स्ट्रा जैसे हम हमेशा छोड़ते हैं उसी तरीके से मैं भी एक एक इंच एक्स्ट्रा छोड़ रही हूँ, ये देखिए आप। और गाइज़ अगर कोई बिगनर्स हैं और वो इस neck design को बनाना चाह रहे हैं तो मैं उनको सजेस्ट करूँगी कि वो पहले बेसिक से नॉर्मल जो नेक डिज़ाइंस होते हैं उनको बनाएं। मैंने नॉर्मल जो बहुत इजी नेक डिज़ाइंस होते हैं उनकी वीडियो भी अपलोड करी हुई है चैनल पे, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। ये थोड़ा सा आप कह सकते हैं एडवांस लेवल का है, तो इसको आप जो बिगनर्स हैं वो ना बनाएं तो बेहतर है। बाकी जो एक्सपर्ट्स हैं तो वो तो बना ही सकते हैं। तो देख सकते हैं गाइस इस तरीके से मेरा ड्राफ्टिंग हो चुकी है। हम इसकी अब कटिंग कर लेते हैं जल्दी से।
तो गाइज़ आप देख सकते हैं कटिंग हो चुकी है मेरे neck design की। कुछ इस तरीके से मेरा neck design बन के आया हुआ है। आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग लग रहा है, मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लग रहा है। बट अब देखते हैं आगे बन के कैसा लगता है। तो चलिए गाइज़ इस तरीके से हम फैब्रिक ले लेते हैं अपने neck design को बनाने के लिए। और एक और चीज़ का ध्यान रखिए गाइस, जैसा जैसा आपका बुकरम की कटिंग हुई है सेम आपको जो फैब्रिक है उसकी कटिंग भी वैसे ही करनी है। और जो ये वाला पोर्शन है, कॉर्नर वाला पोर्शन, इसमें आपको एक्स्ट्रा कटिंग करके रखनी है। देखिए मैंने कटिंग करके रखी हुई है, तभी मेरे कपड़ा अच्छे से फोल्ड हो पाएगा इस वाले पोर्शन पे, आप समझ रहे होंगे। तो चलिए गाइस जल्दी से हम अपने जो ये बुकरम है और हमारा फैब्रिक है इसमें स्टिचिंग कर लेते हैं, देन आगे देखते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं इस तरीके से मेरे जो neck design है वो बन के रेडी हो चुका है। कुछ इस तरीके से बन के आया हुआ है और ये इसका अपोजिट साइड है, ये देख सकते हैं आप। तो चलिए गाइस अब इसको जल्दी से हम सूट में अटैच करेंगे। तो गाइस देख सकते हैं ये मेरी Kurti है और इसी में हम अपना जो neck design वो अटैच करेंगे। ये इसका फ्रंट पार्ट है। तो देख सकते हैं गाइस कुछ इस तरीके से हमें इसका टू पार्ट में करके इसका सेंटर वाला पोर्शन निकाल लेना है। ये देखिए थोड़ा सा कट कर लेना है ताकि आपको सेंटर पोर्शन मिल जाए। ये बेसिक चीज़ें हैं गाइस, ये मैंने आपको कई बार बताई हुई हैं। तो आजकल आज मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें स्किप करते हुए दिखाऊंगी क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाती है। फिर ये काफ़ी चीज़ें हैं जो मैंने neck design कट करते हैं आपको बताई हुई हैं। देखिए दोनों में हमें इस तरीके से कट करना है। इस तरीके से कट करने से गाइस हमारा ये बेनिफिट होता है कि हमें हमारा सेंटर वाला पोर्शन मिल जाता है, सूट का हो या फिर आपका neck design का हो, दोनों का सेंटर एग्जैक्टली सेंटर में आ जाता है। देख सकते हैं आप जैसे मैंने रख दिया और ये देखिए हमें सेंटर वाला पोर्शन मिल चुका है काफ़ी अच्छे से। तो गाइस सबसे पहले हम एक काम करते हैं, अपने सेंटर वाले पोर्शन में ही स्टिचिंग करते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम सेंटर वाले पोर्शन में स्टिचिंग करेंगे ताकि हमारा neck design एक साइड को ना जाए। तो चलिए गाइस इसमें स्टिचिंग कर लेते हैं जल्दी से। तो गाइस आप देख सकते हैं सेंटर वाले पोर्शन में स्टिचिंग हो चुकी है मेरी। अब हम अपने जो साइड वाले पोर्शन है इसमें भी हम जल्दी से स्टिचिंग कर लेते हैं, देन इसका आगे का लुक देखते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं साइड वाले पोर्शन में भी स्टिचिंग हो चुकी है मेरी। अब हम इसको जल्दी से कट कर लेते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं इस तरीके से कटिंग हो चुकी है मेरी। कटिंग करके कुछ इस तरीके से आया है। अब इसको हम उसके अपोजिट साइड में इसको फोल्ड करते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से। तो गाइस आप देख सकते हैं स्टिचिंग हो चुकी है मेरी। कुछ इस तरीके से मेरा neck design बन के आया हुआ है। और एक और चीज़ गाइस इसकी जो लेंथ और विड्थ है वो थोड़ा सा मैंने कम रखी हुई है क्योंकि मुझे कम ही पसंद है। बट आप जब बनाएं तो आप इसकी लेंथ और विड्थ अपने अकॉर्डिंग एक्स्ट्रा रख सकते हैं, मीन्स ज़्यादा रख सकते हैं। तो चलिए guys front neck design ready है मेरा। तो अब हम बैक वाले को भी फटाफट मेजरमेंट करके कट कर लेंगे। तो गाइस जो मेरे बैक वाले neck design की लेंथ है वो है फोर इंचेस फोर इंचेस मैं यहाँ पे ले रही हूँ और जिसकी विड्थ है वो है ढाई इंचेस, टू पॉइंट फाइव आप कह सकते हैं। और बाकी आपको मैंने बता ही दिया लेंथ मैंने फोर इंचेस रखी हुई है। तो चलिए गाइस इसको इसको इससे मिला लेते हैं। तो गाइस इस वाले neck design में ज़्यादा कुछ नहीं करना है, यू शेप neck design ही है सिंपली। मैंने काफ़ी बार आपको बता बनाना सिखाया हुआ है। तो देखिए गाइस हमें कुछ नहीं करना है, इस तरीके से नीचे टेप लेके इसका एक छोटा सा मार्क कर लेना है, एरो टाइप का बना लेना है, जिससे हमारा यू शेप neck design जो है वो काफ़ी अच्छा और फिनिशिंग के साथ बनता है। तो गाइस आप देख सकते हैं यू शेप neck design मैंने बना दिया है। तो आप जल्दी से हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो गाइस मैंने यू शेप neck design बना दिया है, देखिए कुछ इस तरीके से बन के आया हुआ है। तो गाइस जल्दी से इसको हम रेडी कर लेते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं यू शेप neck design बन के आ चुका है मेरा। इसमें भी तुरपन नहीं करी है मैंने, जस्ट स्टिचिंग करके रखी हुई है। तो गाइस चलिए जल्दी से हम अपने अब सूट को आगे को बढ़ाते हैं, जल्दी से इसमें हम स्टिचिंग वगैरह करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम अपने शोल्डर अटैच करेंगे, देन इसके साइड वाले पोर्शन अटैच करेंगे। तो चलिए गाइस पहले मैं शोल्डर अटैच कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं गाइस शोल्डर अटैच कर लिए हैं। शोल्डर अटैच करके कुछ इस तरीके से मेरा सूट बन के आया हुआ है। तो चलिए गाइस अब हम अपने सूट के साइड वाले पोर्शन भी अटैच करेंगे। तो गाइस जो हम सूट के साइड वाला पोर्शन अटैच करते हैं तो हमें उसमें फिर से मेजरमेंट करना होता है। मींस अगर आप चाहें तो पहले वाले मेजरमेंट को ही कॉपी कर सकते हैं, बट मैं फिर से कर लेती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, मुझे फिर से मेजरमेंट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं इसमें फिर से मेजरमेंट कर लेती हूँ छोटा छोटा। बाकी एक इंच जैसा हम एक्स्ट्रा छोड़ते हैं वो मैं इसमें वो भी मार्क कर ले रही हूँ कि मुझे इतना में इतने डिस्टेंस में फिर से एक स्टिचिंग करनी है। बाई चांस कभी इन फ्यूचर ये मुझे टाइट हो जाता है या फिर कुछ और इशू रहता है तो मैं इसको खोल सकती हूँ। तो देख सकते हैं गाइस इस तरीके से हम यहाँ पे मैंने आपको बताया था थर्टीन इंचेस पे हमने जो कट लगाया हुआ था, यहाँ पे हमारा दूसरा मेजरमेंट आएगा। हमारे वेस्ट वाले पोर्शन का मेजरमेंट यहीं पे आएगा गाइस। हमारे वेस्ट वाले पोर्शन में मेजरमेंट करने के बाद हम अपने हिप राउंड वाले में मेजरमेंट करेंगे। बट आप देख सकते हैं गाइस जो मेजरमेंट मैंने पहले किया है उससे मिलता जो उससे मिलाते हुए हम अपने बाकी के मेजरमेंट करेंगे। जो सेकंड वाला पोर्शन है वो अपने आप सही सही से हो जाएगा उसके बाद। तो यहाँ पे गाइस हमारा हिप राउंड का मेजरमेंट आ रहा है जहाँ की मैंने मार्क कर दिया, आप देख सकते हैं। उसके बाद जस्ट हम इन तीनों जो मार्क हमने करे हैं इसको हम मिला लेंगे, देन ये सेट हो जाएंगे अच्छे से। तो चलिए गाइस हम तीनों को अच्छे से मिला लेते हैं जिस तरीके से मैं मिला रही हूँ आप देख सकते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने मिला लिया है और अब हम इसको एक दूसरे वाले पोर्शन में कॉपी पेस्ट कर सकते हैं आप चाहें तो, अदरवाइज़ नहीं करना चाहते हैं तो मैं आपको दिखा देती हूँ, लेकिन कॉपी पेस्ट करते किस तरीके से। ये देखिए आपको इस तरीके से दोनों को मिलाना है आपस में और फिर हल्के हल्के हाथों से इसमें मारना है, जिसमें आपके जो चौक के निशान है दूसरे वाले इसमें प्रिंट हो जाएंगे। तो आप इसको फिर कॉपी कर सकते हैं, बट मुझे कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे दोनों साइड्स में मेजरमेंट हुआ है ऑलरेडी, एक में मैंने अभी करा और एक पहले से ही करा हुआ था। तो देखिएगा इस हल्के हाथों से हमें इसे मारना है जिससे हमारा जो एक साइड वाला पोर्शन है वो दूसरी साइड में प्रिंट हो जाएगा।
तो चलिए गाइस अब हम इस जल्दी से दोनों में स्टिचिंग कर लेते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं दोनों साइड वाले पोर्शन मैंने अटैच कर दिए है और आप देखिए डबल स्टिचिंग मैंने करी हुई है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि क्यों करते हैं हम। इन फ्यूचर अगर हमें इसमें लूजिंग देनी है तो हम आराम से दे सकते हैं। तो गाइस साइड वाले पोर्शन अटैच करने के बाद जो हमारा काम है वो हमारे चाक, जो हमारे साइड वाले स्लिट्स होती है इनको बनाने का काम होता है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये वाला पोर्शन अच्छे से बनाना है हमें। तो गाइस देखिए उसके लिए हमने एक फैब्रिक लिया हुआ है, इसके हम छोटे छोटे एक दो पतली सी पट्टियाँ बनाएंगे जिससे हम अपने चाक में अपने स्लिट्स में अटैच करेंगे। तो देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए आपने इसमें स्टिचिंग कर लेनी है। तो गाइस जल्दी से हम इसको बनाते हैं, then आगे देखते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं इस तरीके से ये बन के रेडी हो चुकी है हमारे स्लिट्स पे लगाने के लिए। तो गाइस उसके बाद हमें क्या करना है, अपने ये चाक वाला पोर्शन निकालना है। इस पर गाइस इसको अटैच करने का तरीका आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना है, क्योंकि अगर इसको ढंग से अटैच नहीं करा तो इसकी सिलाई बाहर दिख सकती है या फिर कुछ और प्रॉब्लम हो सकती है। तो गाइस पहले एक वाले एक साइड के पोर्शन को हम अटैच करना सीखते हैं, then हम दूसरे वाले पोर्शन को सीखेंगे। बहुत ध्यान से देखिए गाइस, हमें पहले इसको इस तरीके से रखना है। तो गाइस इसको अपने वहाँ पे रखना है जहाँ पे आपकी सिलाई का एंड हो रहा है। तो यहाँ पे मेरी सिलाई का एंड जहाँ पे हो रहा है मैंने इसको एग्जैक्टली वहीं पे रखा है और उसके बाद अब इसमें स्टिचिंग हम करेंगे। तो गाइज़ आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, देखिए मैं किस तरीके से स्टिचिंग कर रही हूँ। देखिए यहाँ तक मैंने स्टिचिंग करी, देन यहाँ से मेरा दूसरा वाला पोर्शन स्टार्ट हो जाता है, इसलिए मेरे को यहाँ पे एंड करना है। देन यहाँ से थोड़ा सा ऊपर को लेना है जितना पोर्शन हमारा उसमें है। ये देखिए बस इतना सा हमने लिया। देन हमें अगेन इसको फिर अपोजिट में लेते हुए फिर स्टिचिंग इसमें कर लेनी है। तो गाइस एक तरीका ये भी है अपने स्लिट्स को या फिर चाक को अच्छे से बंद करने का, और दूसरा तरीका है आप तुरपन भी करना चाहें तो कर सकते हैं, यहाँ पे डिपेंड है, बट मुझे ये वाला तरीका सबसे इजी लगता है, तो इसलिए मैं हमेशा इस तरीके की स्टिचिंग कर लेती हूँ अपने चाक में। देख सकते हैं गाइस ये मेरे स्लिट्स के साइड वाले पोर्शन का एक पार्ट रेडी है। तो आप सेकंड वाले पार्ट में हमें स्टिचिंग करनी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से करनी है। गाइस प्रोसेस दोनों की सेम ही है, बट हमें आधे तक में लेते हुए फिर इसको डाउन में ले जाते हुए फिर दूसरी साइड में अपोजिट में उसको ले लेना है। ये देखिए जिस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ, इससे क्या होता है गाइस आपके सूट के चाक बंद नहीं होंगे या फिर आप जब सूट को सुलटा करेंगे तो आपस में चिपके हुए आपको नहीं दिखेंगे, इसलिए हम को थोड़ा सा ध्यान देते हुए इसमें स्टिचिंग करनी होती है। तो आप देख सकते हैं गाइस फिर हमने इसको अपोजिट ले लिया है और फिर हमने इसमें स्टिचिंग इस तरीके से कर ली है। तो गाइस आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मेरी जो स्लेट्स हैं वो बन के आए हुए हैं। आप देखिए कितने फिनिशिंग के साथ रेडी हो। इससे क्या होगा गाइस, अब जब मैं इसको फोल्ड करूँगी तो फोल्ड करने में भी इजी होता है, प्लस ये इन फ्यूचर खोलने का भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो चलिए गाइस स्लेट्स के दोनों पार्ट्स में मैंने इस तरीके से देखिए इसको अच्छे से सिक्योर कर लिया है। तो अब जो हमारा काम है वो हमारे जो दामन वाला पोर्शन है, सबसे पहले इसको फोल्ड करना है, देन इसके साइड वाले स्लिट्स को हम फोल्ड करेंगे। तो गाइस दामन वाले पोर्शन को फोल्ड करने के लिए मैंने टू इंचेस यहाँ पे ले रखा है, आप देख सकते हैं। और गाइस इसको एग्जैक्टली हमें टू इंचेस लेने के लिए मैं देखिए किस तरीके से चौक से पूरे में निशान लगा लीजिए, जिससे क्या होगा कि हमारा एग्जैक्टली टू इंचेस ही फोल्ड होगा। ये कोई मैंडेटरी नहीं है, जो बिगनर्स है उनके लिए मैं आपको बता रही हूँ, अदरवाइज़ आप सीधे से टू इंचेस लेके फोल्ड करेंगे तो ईज़िली से हो जाता है वो। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने टू इंचेस पे मार्क कर लिया और उसको हम इस तरीके से पहले आधा आधा फोल्ड करेंगे, then इसको पूरा इस तरीके से फोल्ड करते हुए पूरा टू इंचेस पे हम फोल्ड कर लेंगे। तो गाइस इसको फोल्ड करने का वे काफ़ी ईजी है, आप देख सकते हैं जिस तरीके से मैं इसको कर रही हूँ एग्जैक्टली आपको ऐसे ही करना है। Then इस पर स्टिचिंग कर लेनी है। तो गाइस आप देख सकते हैं स्टिचिंग कर ली है मैंने, कुछ इस तरीके से मेरा स्टिचिंग करके आया हुआ है, आप देख सकते हैं। ये मेरा दामन वाला पोर्शन है जिसमें मैंने स्टिचिंग करी हुई है। तो गाइस सबसे पहले हमें दामन वाला पोर्शन ही फोल्ड करना है, उसके बाद जो हमारे साइड वाले स्लिट्स हैं इनको हमने फोल्ड करना है। तो देख सकते हैं गाइस सामने तो इनमें पट्टियाँ ऑलरेडी लगाई हुई हैं, जिससे काफ़ी ईजी हो जाता है इनको फोल्ड करना अंदर को। तो चलिए मैं आपको इनको बताती हूँ किस तरीके से हमें इसे फोल्ड करते हुए इसमें स्टिचिंग करनी है। तो गाइस मैंने जैसे कि आपको बताया मैं स्टिचिंग ही करने वाली हूँ डायरेक्ट, इसमें तुरपन वगैरह नहीं करने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने इतना कम लिया हुआ है, आप देख सकते हैं। बट अगर मैं इसमें तुरपन करती तो मैं इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेती। तो चलिए गाइस कटिंग वगैरह मैंने सब कर ली है जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होता है। तो देखिए उसके बाद हमें कुछ इस तरीके से इसको फोल्ड करना है और ऊपर से लेकर नीचे तक इक्वल ही फोल्ड होना चाहिए, एक्स्ट्रा या फिर कम नहीं होना चाहिए। तो देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से मेरा इक्वली फोल्ड हो रहा है। तो चलिए गाइस इसमें भी जल्दी से स्टिचिंग कर लेती हूँ मैं, और इसमें थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। देखिए स्टिचिंग हमें जैसे कि मैंने आपको कहा तुरपन नहीं करनी, तो हमें स्टिचिंग इस तरीके से करनी है जैसे मैं कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। पहले हमें कुछ इस तरीके से इसको लेते हुए चलना है, पूरा पोर्शन हमारा हमें बंद करना है इसको, जैसे हम तुरपन में करते हैं। देखिए इस तरीके से करा मैंने, देन उसके बाद मैं पूरा स्ट्रेट में कर दूँगी। इससे क्या होगा, इस काफ़ी फिनिशिंग के साथ ही हमारा बंद हो जाएगा, इसके कॉर्नर्स वगैरह जो हैं वो सब अच्छे से बंद हो जाएंगे। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मेरा एक जो स्लिट्स है ये बन के आई हुई है, दामन प्लस मेरा स्लिट्स। तो गाइज़ जल्दी से मैं सभी को एक साथ रेडी कर लेती हूँ, देन हम इसका फाइनल लुक देखेंगे। तो गाइज़ देख सकते हैं मैंने अपनी चारों स्लिट्स रेडी कर ली हैं, फ्रंट और बैक की, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मेरी स्लिट्स बन के आई हुई हैं। ये देखिए कितने फिनिशिंग के साथ, बिल्कुल जैसे मार्केट वाली जो होती हैं कुर्तियाँ उनमें होते हैं वैसे ही सेम बन के आई हुई हैं। तो चलिए गाइस स्लिट्स भी रेडी हो चुकी हैं, नेक भी रेडी हो चुका है। अब हम स्लीव्स में काम करते हैं अपनी। तो गाइस आप देख सकते हैं ये मैंने फैब्रिक ले लिया है अपने स्लीव्स के लिए, और थोड़ा सा मैंने कम ज़्यादा लिया हुआ है क्योंकि इसके जो ये साइड वाला पोर्शन है इसमें थोड़ा सा होल है, ये देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसके लिए मैंने इसको साइड में रखा है, बट सफिशिएंट है मेरे लिए जितना है। हमें आर्म वाला पोर्शन जो है वो थोड़ा एक्स्ट्रा लेना है, बाकी हमारा जो मोरी वाला पोर्शन है वो कम में भी एडजस्ट हो जाता है। तो देख सकते हैं गाइस यहाँ पे जो हम मेजरमेंट ले रहे हैं अपने आर्म्स के लिए वो नाइन इंचेस मैं ले रही हूँ टोटल। तो गाइस इसकी जो लेंथ हम ले रहे हैं वो ले रहे हैं हम थ्री इंचेस, इसके आर्म होल के शेप के लिए जो हम लेंथ लेते हैं। तो देख सकते हैं गाइस इस तरीके से थ्री इंचेस में मैंने पूरा मार्क कर दिया है। और उसके बाद गाइस हम इसकी लेंथ मेज़र कर लेते हैं कि हमें कितनी चाहिए। तो गाइस आपको जितनी भी लेंथ चाहिए आप उतनी मेज़र कर सकते हैं। तो गाइस मैं इसकी जो लेंथ रख रही हूँ मैं रखने वाली हूँ फोर्टीन इंचेस पे।
क्योंकि मैं इसमें फ्रिल्स डालूँगी बाकी, और फ्रिल्स भी मैं जो बचा कुछ कपड़ा इसी से डालूँगी, भले कम हो या ज़्यादा हो, जितना भी हो मैं इसी में से बनाऊँगी। तो 14 इंचेस मैंने अपनी जो स्लीव्स है इनकी लेंथ ले ली है और 4.5 मैंने अपनी जो एल्बो है, एल्बो में ही आएगा ये, तो मैंने एल्बो की विड्थ मैंने 4.5 ली है। उसके बाद देखिए गाइस हम इसको इस तरीके से आ, मिला लेते हैं। तो गाइस इस तरीके से मिला लेने के बाद हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए छोड़ देंगे। तो गाइस मेजरमेंट कंप्लीट हो चुका है, जल्दी से इसकी कटिंग कर लेते हैं, फिर आगे देखते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं स्लीव्स की कटिंग हो चुकी है मेरी, और थोड़ी सी हम जो गहराई देते हैं अपने फ्रंट वाले स्लीव्स में, तो उसमें हम थोड़ी सी गहराई दे देते हैं अपने हिसाब से, देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से। तो गाइस देख सकते हैं गहराई भी दे दी है मैंने। तो गाइस स्लीव्स की कटिंग भी रेडी हो चुकी है मेरी। अब हम इसके जो फ्रिल्स है वो बनाएंगे। तो गाइस पहले हम इसमें स्टिचिंग कर लेते हैं, देन इसके हम फ्रिल्स बनाएंगे। तो गाइस स्लीव्स अटैच करने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी। देखिए जो हमारी स्लीव्स की एक तो मेजरमेंट हमने करी हुई होती है, उसके बाद मेजरमेंट करने के बाद हमें एक थोड़ा सा इस तरीके से, जिस तरीके से मैं दे रही हूँ, इस तरीके की एक शेप देना है अंदर साइड को। इससे क्या होगा इस हमारी फिटिंग काफ़ी अच्छी आती है। तो ये इसमें हमें स्टिचिंग करनी है, दो स्टिचिंग करनी है, एक तो बाहर एक ये अंदर, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। इस तरीके से अगर आप स्टिचिंग करेंगे आप देखेंगे कि आपकी जो स्लीव्स की फिटिंग काफ़ी अच्छी आएगी, आप खुद ही फील करेंगे इसको पहन के कि आपको काफ़ी फिटिंग सा लगेगा। तो गाइस देखिए मैंने स्टिचिंग कर दिया है और वही करा है जैसे कि मैंने आपको एग्जैक्टली बताया हुआ था, दो दो स्टिचिंग करी हुई है मैंने। और गाइस इस तरीके से स्टिचिंग करने के बाद अब हम अपना फ्रिल्स बनाएंगे, क्योंकि हमें इसकी फ़िटिंग मिल चुकी है कि हमें एग्जैक्टली कितना रखना है। तो फ्रिल्स जो होती है हमारी फ़िटिंग के बाद ही बनती है। देख सकते हैं गाइस कितना अमेजिंग से इसका स्लीव बना हुआ है, बिल्कुल फिटिंग का है, मेरी फिटिंग का तो बिल्कुल है ये। तो गाइस उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए मैंने इस तरीके से फैब्रिक ले लिया है और इसमें हम अब फ्रिल्स कट करेंगे। और फ्रिल्स किस तरीके से कट करें वो ध्यान से देखिएगा। हाँ, ये जो हमारे बाजू का मोरी वाला पोर्शन है, मोरी कहेंगे या फिर अब एल्बो में ये मेरा आ रहा है, इसका मेजरमेंट हम इसको इस तरीके से ले लेंगे। ये देखिए जिस तरीके से मैं ले रही हूँ, इस तरीके से हम इसका जब मेजरमेंट ले लेंगे तो इससे क्या होगा कि हमारे एग्जैक्टली इसी की फिटिंग का बनेगा। तो बाकी जितना भी कपड़ा लेफ्ट है तो मैं उसका मेजरमेंट ले ले रही हूँ। मुझे ज़्यादा लंबे फ्रिल नहीं बनाने, छोटे छोटे बनाने हैं। तो उसके बाद इसकी जितनी भी लेंथ है वो मैं पूरी ही ले लेती हूँ। मैं आपको दिखा देती हूँ कितनी लेंथ इसकी बन रही है। ये गाइस आप देख सकते हैं टू इंच से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो मुझे इतना ही चाहिए, मुझे ज़्यादा लंबे फ्रिल्स नहीं बनाने। तो जितना भी एक सफिशिएंट कपड़ा है मेरे पास मैं इतने से ही अपने फ्रिल्स बना लूँगी। तो देख सकते हैं गाइस राउंड शेप में मैंने मार्क कर लिया है। अब एज इट इज़ इसको मैं कट भी कर लूँगी। तो गाइस आप देख सकते हैं कटिंग हो चुकी है मेरी फ्रिल्स की। अब इसको अटैच करने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ। देन ऑलमोस्ट हमारी वीडियो कंप्लीट ही हो चुकी है। ये देखिए इस तरीके से हमें इसे खोल लेना है और इसको हमें सेंटर से इस तरीके से अटैच करना है, वो आपको दिखा देती हूँ।
तो गाइस देखिए इस वाले पोर्शन से हमें एक पोर्शन लेते हुए, एक कॉर्नर लेते हुए इस तरीके से इसमें स्टिचिंग लगानी है और इसके चारों ओर लगा लेनी है। तो गाइस जल्दी से मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने अपनी जो फ्रिल्स है वो अटैच कर ली हैं और अटैच करके कुछ इस तरीके से मेरे आए हैं। देखा गाइस आपने कितना कम कपड़ा था मेरे पास, तो उतना ज़्यादा अच्छा फ्रिल्स तो नहीं बना जितना हम लोग बनाते हैं, बट जो भी है इतना जितना ही बना मेरे लिए काफ़ी है, सफिशिएंट है। तो गाइस चलिए फ्रिल्स बन चुके हैं, मेरे स्लीव्स भी रेडी हो चुकी है। तो अब इसको हम जल्दी से अटैच कर लेते हैं। अटैच करने का तरीका जैसे कि आपको हमेशा बताती हूँ, आपको इस तरीके से दोनों पोर्शन लेने हैं। आपको स्लीव्स का गहरा पार्ट और जो आपका सूट है उसका गहरा पार्ट आपस में जोड़ना है। फ्रंट में ही आता है जो हम हम लोग जो गहराई देते हैं अपने सूट हो या फिर स्लीव्स हो, तो वो दोनों पोर्शंस फ्रंट में ही आते हैं, तो उनको आपस में अटैच करना ईजी हो जाता है तब। तो चलिए गाइस अब जल्दी से हम इसको अटैच कर लेते हैं आपस में। तो गाइस आप देख सकते हैं स्लीव अटैच हो चुके हैं मेरे और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी और कितनी फिटिंग के साथ, कितने सफाई के साथ बन के आए हुए हैं। आप खुद देखिए गाइस, ये देख सकते हैं आप। तो गाइस मैंने दोनों स्लीव्स अटैच कर लिए, तो आपको दिखाती हूँ दोनों किस तरीके से बन के आए हुए हैं। ये देखिए, ये मेरा एक स्लीव्स है और ये मेरा दूसरा स्लीव है। दोनों मैंने अच्छे से अटैच कर लिए हैं आपस में और काफ़ी अच्छी फिटिंग के साथ ये बन के आए हुए हैं, ये देख सकते हैं आप। और गाइस इसका जो ये वाला पोर्शन है बाहर वाला, इसमें मैं अपना इंटरलॉक कर लूँगी जिससे ये फिनिशिंग के साथ रेडी हो जाएगा। तो गाइस अब जो हमारा लास्ट काम बच चुका है वो है हमारा neck design का। एक तो बैक साइड वाले में तुरपन करनी है और फ्रंट वाले में हमने बेल लगाने हैं, आप उन्हें लटकन भी कह सकते हैं। तो गाइस देखिए जो डोरी है ये मैंने रेडीमेड ली हुई है, एक्चुअली ये वेस्ट पड़ी हुई थी घर में, तो मैंने सोचा क्यों ना इसका यूटिलाइज़ किया जाए। तो गाइस देखिए दो डोरी मैंने लेयर की हैं इस तरीके से और इसके लिए मुझे अब लटकन बनानी है। तो लटकन बनाना मैंने आपको कई बार बताया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है उनको बनाना किस तरीके से बनाते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो गाइस हमें क्या करना है, देखिए अपनी फैब्रिक को इस तरीके से टू फोल्ड में करना है ट्रायंगल शेप में, देन इसको एक और फोल्ड करते हुए इसमें स्टिचिंग करनी है। तो काफ़ी इजी है गाइस, मैंने कई बार आपको पहले भी बताया हुआ है, तो इसलिए अगर आप डीपली सीखना चाहते हो तो आप मेरे चैनल पर जाके एक बार देख लीजिएगा। तो गाइस चलिए उसके बाद हमें इस तरीके से ट्रायंगल शेप में रखते हुए इसमें स्टिचिंग कर लेनी है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ आप देख सकते हैं। तो गाइस स्टिचिंग कर ली है मैंने, देखिए। उसके बाद हमें इसको सीधे सीधे सुलटे कर लेना है और देखिए हमारा जो लटकन है वो बन के रेडी है और आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो गाइस इसी तरीके से हमें और भी लटकन है जो बना के इसमें लगा लेने हैं फटाक से। तो गाइस ज़्यादा तो नहीं, बस मुझे दो दो लटकन बनाने हैं दोनों डोरियों में। तो गाइस लटकन बनाने की प्रोसेस तो सेम ही है, बट एक एक चीज़ ध्यान रखना है आपको, एक लटकन तो आपको डोरी के साथ अटैच करना है और दूसरा लटकन आपको डोरी के साथ अटैच नहीं करना है, उसको अलग से बनाना है। जिस तरीके से देखिए मैं बना रही हूँ सेम उसी तरीके से। तो गाइस आप देख सकते हैं दूसरा वाला लटकन भी रेडी है और इसको मैं इस तरीके से इसके साथ अटैच करूँगी, इसलिए मैंने डायरेक्ट अटैच नहीं किया। तो इसको गाइस मैं निडल की हेल्प से अटैच कर लूँगी। तो गाइस इसी तरीके से मैं और भी अपने फटाक से लटकन और डोरी बना के रेडी कर लेती हूँ, देन हम आगे देखते हैं।
तो गाइस देख सकते हैं इस तरीके से हमें इसको पकड़ना है आपस में और नीडल की हेल्प से दोनों को स्ट्रेच कर लेना है। थोड़ा सा हम इसको निकाल लेते हैं अच्छे से, इसका कोना कॉर्नर वाला पोर्शन। और उसके बाद देखिए गाइस हमें निडल की हेल्प से इन दोनों को आपस में अटैच कर लेना है सिंपली, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो जल्दी से गाइस मैं इसको अटैच कर लेती हूँ, देन आगे देखते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने जॉइन कर लिए हैं दोनों अपने लटकन को, ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। तो गाइस इस तरीके से अब जैसे हमने इस पर जॉइन करे, सेम एज हमें अपनी जो Kurti है, Kurti के पोर्शंस में जो है हमें कोने वाले पोर्शन ये निकले हुए, इनमें हमें अटैच करना है। तो इनमें हम अंदर साइड से अटैच करेंगे, ये देखिए, ताकि ये दिखे ना बाहर को। तो गाइस मैं जल्दी से इनको अटैच कर लेती हूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने अपनी डोरी और लटकन को आपस में अटैच कर लिया है और कुछ इस तरीके से ये बन के आए हुए हैं, ये देखिए। उसके बाद हम इसको फ्रंट से इस तरीके से बांधेंगे तो ये काफ़ी सुंदर लगेंगे। आप ये देखिए लटकन कितने सुंदर लग रहे हैं इसमें। और फिर इस तरीके से इसको हम इसको आपस में बांधेंगे तो ये काफ़ी सुंदर सा लुक बन के आएगा जब हम इसको पहनेंगे, आप देख सकते। तो गाइस ये मेरा फाइनल लुक है, आपको वेयर करके दिखाती हूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं इसको मैंने आपको वेयर करके दिखा दिया है, कुछ इस तरीके से इसका लुक आया हुआ है, फाइनल लुक आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग लग रहा है। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती तो लाइक शेयर कमेंट के सपोर्ट ज़रूर करिएगा। और गाइस इफ़ एनी डाउट आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करती हूँ। सो, देख सकते हैं गाइस कितनी अमेजिंग Kurti लग रही है, आपको अच्छी लगे तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। So guys thank you for watching.